तो आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स और रिव्यू करेंगे Livetech के इस armour R G B gaming combo को, जो कि अभी कुछ टाइम पहले ही लॉन्च हुआ है और इसे खरीदने के लिंक्स आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे। और साथ ही में हम बात करेंगे इस पर मिलने वाली क्वालिटी, इसके फीचर्स और इसकी परफॉर्मेंस की भी। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं, पहले इसकी अनबॉक्सिंग के साथ में। तो हमारा ये गेमिंग कॉम्बो आता है कुछ इस तरह की पैकेजिंग में और यहाँ इस तरफ इसके मॉडल नेम को मेंशन किया गया है। अब बॉक्स में इस तरफ चले तो यहाँ पर इस पर मिलने वाले कुछ मेन फीचर्स के बारे में बताया गया है और साथ ही साथ यहाँ पर है इसकी एम आर पी। तो एम आर पी तो है इसकी दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे, पर आप इसे पंद्रह सौ रुपये की प्राइस में परचेज कर सकते हो। और यही तो आप इसे खरीदना चाहते हो तो लिंक्स इसके आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। तो चलिए अब जल्दी से इसे अनबॉक्स करते हैं और चलते हैं इसके इनबॉक्स कंटेंट्स की तरफ। तो बॉक्स में सबसे पहले हमें देखने को मिलता है हमारी ये गेमिंग माउस पैड, जिस पर इसके मॉडल नेम आर्मर को मेंशन किया गया है। उसके बाद हमें देखने को मिलता है हमारे ये gaming keyboard, जो कि आता है इस काफ़ी कॉम्पैक्ट से साइज में। अभी के लिए रखते हैं हम इसे साइड में और चलते हैं इसके बाकी कंटेंट्स की तरफ। और बॉक्स में आखिरी में हमें देखने को मिलता है हमारी ये गेमिंग माउस। तो फ्रेंड्स, हमें यही सब कुछ कंटेंट्स इसके बॉक्स में देखने को मिलते हैं। अब हम जल्दी से चलते हैं अपने गेमिंग कॉम्बो की तरफ और पहले अब हम यहाँ पर बात करेंगे इसकी फिजिकल ओवरव्यू की। तो हमारा ये gaming keyboard आता है कुछ इस तरह के काफ़ी स्लिम और कॉम्पैक्ट साइज डिजाइन में, और यार फर्स्ट इंप्रेशन में इसकी क्वालिटी भी काफ़ी इंप्रेसिव लग रही है। साथ ही में आपको यहाँ पर आर जी बी लाइट्स देखने को मिलती हैं, जिनकी फंक्शनैलिटी की हम वीडियो में आगे चलकर डिटेल में बात करेंगे। कीज को आप यहाँ पर देख सकते हो कि थोड़ी सी ऊपर की तरफ को रेज्ड है, तो ऐसे में आपको बढ़िया लाइटिंग और गेमिंग एक्सपीरियंस मिलता है। यहाँ इस तरफ है Livetech की ब्रांडिंग और यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं चार indicators. Normal caps lock, scroll lock और नम लॉक इंडिकेटर के अलावा यहाँ पर अलग से कीपैड लॉक और अनलॉक इंडिकेटर भी दिया गया है। ओवरऑल डिजाइन इस कीबोर्ड का काफी बढ़िया है और ये फुल साइज कीबोर्ड हमें इस कॉम्पैक्ट से साइज में देखने को मिलता है। हालांकि ये कीबोर्ड आता है इस कॉम्पैक्ट साइज डिजाइन में, लेकिन यार ये थोड़ा सा हैवी जरूर है, क्योंकि ये आता है इस मेटेलिक बैक के साथ में, जो कि इसकी बिल्ड क्वालिटी को काफी अच्छा बनाती है। यहाँ इस तरफ है Livetech की ब्रांडिंग और साथ ही में आपको देखने को मिलती है ये चार छोटी छोटी सी ग्रिप्स, जिससे कीबोर्ड टाइपिंग और गेमिंग करते वक्त स्लिप ना हो। लेकिन कीबोर्ड को टिल्ट और फ्लैट करने के लिए स्टैंड मिसिंग है। उसके अलावा इसकी केबल की जो लेंथ है वो है वन पॉइंट फाइव मीटर्स की और साथ ही में आता है गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर के साथ में। तो चलिए अब बात करते हैं इसके साथ में आने वाले इस गेमिंग माउस की। तो कीबोर्ड की ही तरह माउस पर भी हमें बढ़िया डिजाइन देखने को मिलता है। दोनों तरफ साइड्स में हमें लाइट्स देखने को मिलती हैं और बीच में है Livetech का लोगो। उसके अलावा ये माउस आता है टोटल छह कीज के साथ में और यहाँ साइड्स में है फॉरवर्ड और बैक की। और यहाँ पर है इसका ये डी पी आई स्विच, लेकिन इसकी लाइट्स को ऑन या ऑफ करने के लिए हमें कोई भी बटन नहीं मिलता और ना ही हम इसकी लाइट्स को किसी और इफेक्ट में चेंज कर सकते हैं, जो कि मेरे हिसाब से इसका एक छोटा सा कॉन है। लेकिन कीबोर्ड की ही तरह हमारा एक गेमिंग माउस भी आता है इस वन पॉइंट फाइव मीटर्स की ब्रेडेड केबल के साथ में और यहाँ पर भी आपको गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर देखने को मिलता है। ओवरऑल इस माउस का डिजाइन और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और फुल साइज होने के कारण आपको यहाँ पर बढ़िया गेमिंग एक्सपीरियंस मिलेगा।
पीछे की तरफ इसके मॉडल नेम को मेंशन किया गया है और इसका स्क्रॉल व्हील आपको रबराइज टेक्सचर में मिलता है। अब बात करते हैं इसकी आर जी बी लाइट्स की फंक्शनैलिटी की। तो इसकी लाइट्स को ऑन या ऑफ करने के लिए आपको यहाँ पर एक डेडिकेटेड की मिलती है या फिर फंक्शन की, और इस ऑन ऑफ की से आप इसकी लाइट्स को ब्रीदिंग इफेक्ट दे सकते हो। हालांकि आप इस ब्रीदिंग इफेक्ट की स्पीड को कम या ज़्यादा तो नहीं कर सकते हो, लेकिन आप इस फंक्शन की और पेज अप या डाउन की से इसकी ब्राइटनेस को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हो। हालांकि इसका माउस भी बैकलिट है, लेकिन इसकी लाइट्स भी सिर्फ एक ही पैटर्न ब्रीदिंग लाइट इफेक्ट में ही वर्क करती है। अब बात करते हैं इस कॉम्बो के कुछ फीचर्स की। तो इसकी कीज पर भी आपको बैकलाइट देखने को मिलती है, मतलब कि यही तो आप इसे अंधेरे रूम में भी यूज़ करते हो तब भी इसकी की लेटर्स आपको इजीली विजिबल रहेगी, जो कि इसका एक काफ़ी बढ़िया फीचर है। पीछे की तरफ मेटल फ्रेम होने के कारण इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी सॉलिड बन जाती है। उसके अलावा लाइट्स को आप ब्रीदिंग इफेक्ट दे सकते हो, हालांकि आप इसकी स्पीड को कम या ज़्यादा नहीं कर सकते हो। माउस पर आपको टोटल छः कीज मिलती है, जिसमें से फॉरवर्ड और बैक की है, चार डी पी आई मोड्स है और सात ब्रीदिंग कलर्स। उसके अलावा दोनों पर ही कीबोर्ड और माउस पर आपको ब्रेडेड केबल और गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर मिलते हैं और दोनों की ही वायर की लेंथ भी वन पॉइंट फाइव मीटर्स की है। तो फ्रेंड्स आखिरी में अब हम बात करते हैं कि क्या इस पंद्रह सौ रुपये की प्राइस में हमें इस आरजीबी गेमिंग कॉम्बो की तरफ जाना चाहिए या फिर नहीं। तो ओवरऑल एक तो इस गेमिंग कॉम्बो का डिज़ाइन जो है वो काफ़ी बढ़िया है और साथ ही में काफ़ी ड्यूरेबल भी है। और यही तो आप बजट प्राइस में एक बढ़िया और ड्यूरेबल गेमिंग बैकलिट कॉम्बो को ढूंढ रहे हो तो आप डेफिनेटली लाइवटेक के इस आर्मर गेमिंग कॉम्बो की तरफ जा सकते हो। तो फ्रेंड्स यही कुछ था आज की इस वीडियो में। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करना। और अब हम मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।